आपके पास अगर टाइम कम है और आपका अंडे खाने का मन है तो आप इस तरह लाजवाबदार रेसिपी बना के खाइए। बहुत ही टेस्टी है और बहुत कम टाइम में आप इसे बना सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे AYO Kitchen में स्वागत है। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम गैस ऑन करके कढ़ाई हमने गरम कर लिए, उसी में हम डाल लेंगे तेल। तेल को पहले गरम होने देते हैं। जैसे ही तेल गरम हो जाए इसमें डाल देंगे एक लाल मिर्च, एक तेज पत्ता, चार छोटे छोटे टुकड़े दालचीनी, आठ दस लौंग, दो इलायची हल्की सी हमने दो दरा कूट लिए, दस बीस काली मिर्च। अब इसे थोड़ी देर भून लीजिए। ये जब भुन जाए इसमें डाल दीजिए हरी मिर्च। अब इसे भी थोड़ी सी भून लीजिए। अब इसमें हम डाल देते हैं हाफ चम्मच मेथी, हाफ चम्मच जीरा, हाफ चम्मच सरसों। अब इन सबको भी थोड़ी देर भून लीजिए। ये जब भुन जाए इसमें ऐड कर लीजिए दो कटे हुए प्याज। प्याज को हल्की सी गोल्डन ब्राउन कलर होने तक इसे पकानी है। अगर आप प्याज को जल्दी पकाना चाहते हैं तो थोड़ी सी नमक ऐड कर दीजिए तो जल्दी से प्याज पक जाती है। और ये देखिए हमारे हल्की सी ब्राउन कलर हो गया है हमारे प्याज। अब इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। अब इसे थोड़ी सी मिला लीजिए। इसे हमारे सब्जियों का कलर बहुत अच्छी आती है। अब इसमें ऐड कर लीजिए एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अब इसे थोड़ी देर भून लीजिए। जब तक इसका कच्चापन ना निकल जाए तब तक इसे थोड़ी सी भून लीजिए। ये हमारा भुन गया है। अब इसमें ऐड कर लेंगे हाफ चम्मच जीरा पाउडर, हाफ चम्मच धनिया पाउडर, हाफ चम्मच गरम मसाला पाउडर। अब इसे भी थोड़ी देर भून लीजिए। ये भी हमारा भुन गया है। अब इसमें ऐड कर लीजिए टमाटर के पेस्ट। तीन टमाटर को हमने ग्राइंड करके रखा था। आप चाहे तो टमाटर को थोड़ी बारीक काट के भी आप इसमें डाल सकते हैं। अब इसे भी थोड़ी देर भूनते हुए पका लेनी है।
अब इसमें थोड़ी सी ऐड कर लेते हैं पानी। जिस मिक्सी में हमने टमाटर को ग्राइंड किए थे, उसी में थोड़ी सी पानी घोल के इसमें हम डाल दिए। आपको ग्रेवी जितना पसंद है, उसी हिसाब से आप इसमें पानी कम ज़्यादा कर सकते हैं। और स्वाद अनुसार नमक। अब इसे मिला लीजिए। अब इसे कवर करके चार से पाँच मिनट तक इसे पकने के लिए छोड़ दीजिए धीमी आंच में, ताकि अच्छा से हमारा मसाला पक जाए और जो टमाटर भी हमने डाल दिए वो भी अच्छे से पक जाए। चार पाँच मिनट बाद ये देखिए हमारे अच्छे से ग्रेवी बन के तैयार हो गया है। ग्रेवी आप अपने पसंद हिसाब से गाढ़ी या पतली चाहते हैं, जैसे आपको चाहिए उसी हिसाब से आप इसमें बना सकते हैं। अब इसमें डाल लीजिए थोड़ी सी धनिया के पत्ते। धनिया के पत्ते के बदले में आप थोड़ी सी कस्तूरी मेथी भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। अब इसे अच्छे से उबाल आने दीजिए। और ये देखिए हमारे उबाल आ गया है। अब इसमें डाल लीजिए अंडा। अंडा को डायरेक्ट तोड़ के इसके ऊपर डाल दीजिए। आपको जितना डालना है उतना आप डाल सकते हैं। हम इसमें चार डाल रहे हैं, आप पाँच छः आपको जितना पसंद है उस हिसाब से इसमें डाल दीजिए। और ये हमने डाल दिए। अब इसके ऊपर डाल लेते हैं थोड़ी सी स्वाद अनुसार नमक। पहले थोड़ी सी नमक डाल देंगे, उसके बाद थोड़ी सी डाल लेते हैं जीरा पाउडर। थोड़ा थोड़ा डालनी है, बस जितना हमारे अंडा है उतना के हिसाब से ही डालनी है। और थोड़ी सी डाल दीजिए काली मिर्च पाउडर और थोड़ी सी डाल दीजिए इसके ऊपर लाल मिर्च पाउडर। अब उसके ऊपर डाल दीजिए थोड़ी सी धनिया के पत्ते। इसके ऊपर डालने के बाद साइड साइड से इस तरह से डाल लेनी है, जैसे हम गार्निश करते हैं सेम उसी तरह इसके ऊपर डाल लेनी है। अब इसे कवर करके छोड़ दीजिए। इसे चार पाँच मिनट धीमी आंच पे इसे पकने के लिए छोड़ दीजिए। चार पाँच मिनट बाद देखिए, ये देखिए हमारे लाजवाब एग करी बन के तैयार हो गया है।
एक बार ट्राई कीजिएगा ज़रूर। अगर आपको हमारे चैनल पे नए हैं तो आप हमारे चैनल का सब्सक्राइब एंड वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और लाइक कर दीजिएगा। हमारे वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.